हेलो, आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं Reasoning series का पार्ट फाइव। इससे पहले हम पार्ट वन से लेके पार्ट फोर तक के कवर कर चुके हैं। इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं पार्ट फाइव। तो पार्ट वन से लेके पार्ट फोर तक के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो आप वहां से देख सकते हैं। बाकी आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर भी Reasoning series की वहां से भी देख सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन से। अब क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन और ट्वेंटी टू आपको कैसे कवर करना है। In each of the following question arrange the words in a meaningful logical order. Question number twenty one और ट्वेंटी टू आपको इस क्वेश्चंस को अरेंज करना है मीनिंगफुल लॉजिकल ऑर्डर, यानी उस पॉइंट से आप जिस भी पॉइंट से क्वेश्चंस को बना रहे हैं कोई ना कोई लॉजिक होना चाहिए, यानी कोई ना कोई मीनिंग निकल कर आना चाहिए। And then select the appropriate sequence. उसके बाद हमें एक अप्रोप्रिएट सीक्वेंस बनाना है जिस तरीके से आप क्वेश्चंस को अरेंज कर रहे हैं। तो आइए देखते हैं इस टाइप के क्वेश्चंस को आपको कैसे कवर करना है, और इस टाइप के क्वेश्चन दो से तीन आपसे एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। तो देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन को सबसे पहले आपको इस टाइप के क्वेश्चन को ध्यान से क्वेश्चन को समझना है। क्या क्या क्वेश्चंस में पॉइंट्स आपको दिए हुए, आंध्र प्रदेश, तिरुपति, इंडिया, यूनिवर्स और वर्ल्ड। तो आपके पास ये पांच ऑप्शन है। अब आपको चेक करना है इस सीरीज में आपको अरेंज कैसे कर पाएंगे। तो अगर हम इस टाइप के क्वेश्चंस को देखें तो आप ध्यान से सोचिए इस टाइप के क्वेश्चनों में क्या चीज़ें आपको दिख रही हैं। आपको आंध्र प्रदेश दिख रहा होगा। आंध्र प्रदेश कहाँ है? इंडिया में। लेकिन हमें यह भी पता है कि तिरुपति कहाँ है? आंध्र प्रदेश में। और इंडिया कहाँ है? World and world universe. तो अगर आपको इसका थोड़ा सा आइडिया होता तो आप ये तुरंत आंसर दे लेते हैं। लेकिन आइए अब हम एक एक करके बात करते हैं। तो सबसे पहले ऑप्शंस क्या होगा, हमें पता होना चाहिए कि ये पैटर्न्स कहना क्या चाह रहा है। तो तिरुपति, तिरुपति कहाँ है? आंध्र प्रदेश में। तो आप इतने से ही ऑप्शन देखिए कि फर्स्ट नंबर पे थर्ड कहाँ लिखा है, ये लिखा, तो आपको यहीं से ही आंसर्स मिल जाएगा। तो ट्वेंटी फर्स्ट का करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? सी। ठीक है, Tirupati Andhra Pradesh, Andhra Pradesh India, India world and world universe. आइए एक और क्वेश्चंस करते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू। अब देखिए ऑप्शंस हमें ध्यान से देखने हैं, क्वेश्चंस को बहुत अच्छे से देखना है, हम आराम से कर पाएंगे question. Consultation, doctor, recovery, illness, treatment. तो देखिए इस टाइप के क्वेश्चंस को अब आपको समझना पड़ेगा। देखिए हम डॉक्टर के पास कब जाएंगे? जब बीमार होंगे तभी हम डॉक्टर से कंसल्ट करेंगे। अब जब डॉक्टर से हम कंसल्ट करेंगे तो ट्रीटमेंट भी होगा हमारा, और ट्रीटमेंट होगा तो हम रिकवर भी करेंगे। अब देखिए यहाँ पे सबसे पहला ऑप्शन जो आपका बनेगा वो बनेगा इलनेस। ठीक है, अगर हम बात करें तो जब आप बीमार होंगे तो यहाँ पे देखिए सेकंड ऑप्शन कहाँ कहाँ लिखा है, यहाँ भी लिखा हुआ है और यहाँ भी लिखा है। अब ऐसा नहीं है पहला ऑप्शन डॉक्टर ही होगा, ठीक है, पहला ऑप्शन तो डॉक्टर बिल्कुल नहीं हो सकता, ये तो चीज़ आप लोगों को पता होना चाहिए। और पहला ऑप्शन ट्रीटमेंट भी नहीं हो सकता जैसे यहाँ लिखा है, और ना ही पहला ऑप्शन रिकवरी हो सकता है, क्योंकि जब तक कि आपका ट्रीटमेंट नहीं होगा आप रिकवर कैसे करेंगे, और आपका ट्रीटमेंट तो तब होगा जब आप बीमार भी पड़ेंगे, ये भी चीज़ें हैं ना, तो ये आपको ध्यान रखना है। तो पहला ऑप्शन तो हमें कोई डाउट नहीं हुआ कि ईजिली कि हाँ इलनेस ही होगा। और सेकंड ऑप्शन क्या होगा, जब हम बीमार पड़ेंगे तो डॉक्टर के पास जाएंगे कंसल्टेशन लेने। ठीक है, डॉक्टर के पास जब हम जाएंगे तब डॉक्टर हमें कंसल्ट करेगा, हमें बताएगा हमें क्या, जब हम उसके पास जाएंगे तब हम उसे अपनी प्रॉब्लम बताएंगे, फिर वो हमें बताएगा कि हमारा ट्रीटमेंट कैसे होगा। ठीक है, ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। तो डॉक्टर सीधा ट्रीटमेंट करने नहीं लगेगा। ठीक है, सीधी सी बात है, हम सीधा सीधा तो चीज़ें नहीं होगी, ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। तो आइए अब हम इसके ऑप्शंस ध्यान से देखते हैं। जब हम बीमार पड़ेंगे तो हम डॉक्टर के पास जाएंगे, ठीक है, डॉक्टर कंसल्टेशन, then फिर उसके बाद क्या होगा, हमारा ट्रीटमेंट होगा, और जब हमारा ट्रीटमेंट होगा तो हम धीरे धीरे क्या करेंगे, रिकवर करेंगे। तो इसका अगर हम बात करें ट्वेंटी सेकेंड का, तो करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, ए। ठीक है, ये काफ़ी आसान क्वेश्चन था। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इन दी फॉलोइंग क्वेश्चन, अब ये ट्वेंटी थ्री और twenty four, arrange the given words as per order in the dictionary. जैसे कि आप लोगों को पता है कि डिक्शनरी में जो वर्ड्स होते हैं वो अल्फ़ाबेट के अकॉर्डिंग होते हैं, यानी ए, ए के बाद बी, बी के बाद सी, तो ऐसे ही आपके ऑर्डर्स में डिक्शनरी में वर्ड अरेंज होते हैं। ऐसा नहीं है ए के बाद सी आएगा, सी के बाद ई आएगा, तो अरेंज होते हैं, आपको ये याद रखना है, यानी पहले ए फिर बी। अब देखिए इस टाइप के क्वेश्चंस को आपको कैसे कवर करना है। इस टाइप के क्वेश्चन भी आपसे एक से दो क्वेश्चन एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। तो अब देखिए इस टाइप के क्वेश्चन को आपको कवर कैसे करना है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थर्ड, सबसे पहले आपको क्वेश्चंस को अच्छे से देखना है। आपने क्वेश्चंस देख लिया, उसके बाद आपको क्या देखना है, सेम अल्फ़ाबेट अगर हम बात करें सबसे पहले हमें उसको इग्नोर करना है। अगर हम देखें तो पांचों में, पांचों ऑप्शन में आपके पास जेड तो है ही है। ठीक है, ये चीज़ आपको दिख गई होगी कि पांचों ऑप्शन में आपके पास जेड तो है ही है, तो हमें वो अल्फ़ाबेट देखना नहीं है। अब हमें उसके बाद के अल्फ़ाबेट नोट कर लेने हैं। इसमें क्या है, ई, यहाँ क्या है, डी, सॉरी ओ, थर्ड वाले में क्यू, फोर्थ वाले में ई और फिफ्थ वाले में आई। ठीक है, फिफ्थ वाले में आई। तो अब देखिए ध्यान से अगर हम बात करें तो यहाँ पर ये ई और यहाँ पर ये ई, तो सबसे पहले हमें चेक करना है कि अल्फ़ाबेट सबसे पहले कौन सा आता है। तो ये तो आप लोगों को पता है कि ई अल्फ़ाबेट पहले आएगा, लेकिन इसमें से फर्स्ट कौन सा होगा ये हम देखकर नहीं बता सकते। अभी आप बता सकते हैं नहीं, लेकिन फर्स्ट और सेकंड इन्हीं में से होगा। लेकिन थर्ड कौन सा होगा ये आप बता सकते हैं, जो वर्ड आई से शुरू हो रहा है। फोर्थ कौन सा होगा, जो वर्ड ओ से शुरू हो रहा है। और फिफ्थ कौन सा होगा, जो वर्ड क्यू से शुरू हो रहा है। तो यहाँ तो हमें डाउट ही नहीं है। डाउट हमें कहाँ है अभी ये ई। अब हमें इससे तो हम चेक नहीं कर पाए, अब हमें ई के बाद वाला अल्फ़ाबेट चेक करना है। तो ई के बाद वाला अल्फ़ाबेट है फर्स्ट वाले में पी, और ये फोर्थ वाले में ई के बाद वाला अल्फ़ाबेट क्या है, एन। अब हमें देखना है ई के बाद एन पहले आता है या पी। तो ये आप लोगों को पता है ई के बाद एन पहले आता है। तो ये मिल गया आपको फर्स्ट ऑप्शन। तो अब ये क्या रहा होगा, सेकंड। देखिए आराम से आपका वो अल्फ़ाबेट अरेंज हो गए।
ठीक है। तो इतने में ही हमने अरेंज कर लिया कि फर्स्ट कौन सा होगा, सेकंड कौन सा होगा, थर्ड कौन सा होगा, फोर्थ कौन सा होगा। तो फर्स्ट नंबर पे कौन सा आ रहा है आपका, ये Z E N I T H, ठीक है। सेकंड नंबर पे Z E P H Y R, ये आपको बता गया। और थर्ड नंबर पे जिग जैग, और फोर्थ नंबर पे Z O D I A C, और फिफ्थ नंबर पे ये। तो आइए अब हम देखते हैं ये ऑप्शंस कहाँ पर है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थर्ड में अगर हम देखें तो ये ऑप्शंस कहाँ हैं, सी में, ठीक है। देखिए फोर्थ नंबर यह रहा, ये आपको पता है कि ये फर्स्ट पे आ रहा था, सेकंड पे ये आ रहा था, ठीक है, थर्ड पे जिग जैग आ रहा था, ये चीज़ आप लोगों को पता है, और फोर्थ नंबर पे ये आ रहा था और फिफ्थ पे ये आ रहा था, ठीक है। तो इस तरीके के क्वेश्चन आपको ऐसे सॉल्व करना है। आइए एक और क्वेश्चन हम कवर करते हैं। इस टाइप के क्वेश्चन अलग से भी कवर कराए जाएंगे, ठीक है। अगर क्वेश्चंस में आपको ज़्यादा डाउट्स आ रहे होंगे तो और क्वेश्चंस इसके प्रैक्टिस कराए जाएंगे, लेकिन ये काफ़ी आसान है, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अब देखिए इस इस क्वेश्चंस को ध्यान से। सबसे पहले हमें कॉमन वर्ड को इग्नोर करना है, हमें उसको देखना ही नहीं है। तो देखिए अगर हम ध्यान से तो जी ई एन तीनों यहाँ भी कॉमन है और दोनों यहाँ भी कॉमन है, तो मतलब पांचों में कॉमन है, तो हम उसको इग्नोर करेंगे। अब हम देखेंगे उसके बाद के अल्फ़ाबेट, उसके बाद क्या है इसमें यू आई एन ई, ठीक है, इसमें D E R E R A L, ठीक है, सॉरी एक एक अल्फ़ाबेट लिख लें हम, हमने पूरे alphabet U D E E और ये टी, ठीक है। अब देखिए, अब आप इस क्वेश्चंस को ध्यान से देखिए। अगर हम बात करें तो इसमें यहाँ पर यू है, इसमें डी है, इसमें ई है, इसमें ई है, उसमें टी है। अब हमें देखना है सबसे पहले अल्फ़ाबेट कौन सा आता है। जैसे कि आप लोगों को पता है कि जो सबसे पहले अल्फ़ाबेट आता है वो आता है डी। ये तो चीज़ क्लियर हो गई कि जो फर्स्ट अल्फ़ाबेट होगा हमारा वो होगा थर्ड नंबर जेंडर। तो अगर हम सी ऑप्शन देखें तो सी ऑप्शन आपका आंसर तो हमारा यहीं पे ही कवर हो गया, लेकिन अभी हम आगे थोड़ा सा और चेक करेंगे, ठीक है। अब सेकंड नंबर पे कौन सा होगा, या तो ये हो सकता है या फिर ये हो सकता है, ये भी आपको पता है, इसमें से कोई सा भी हो सकता है। लेकिन फोर्थ नंबर पे कौन सा होगा, फोर्थ नंबर पे कौन सा होगा ये आप बता सकते हैं कि फोर्थ नंबर पे कौन सा होने वाला है। फोर्थ नंबर पे ये होने वाला है टी, और यू कहाँ आता है लास्ट में, ठीक है। तो ये तो फिफ्थ नंबर, तो फोर्थ और फिफ्थ तो हमें पता चल गया, फोर्थ और फिफ्थ तो हमें पता चल गया, यानी जेंटल आएगा फोर्थ नंबर पे, देखिए इसमें लिखा हुआ है, और जेनवन आएगा फिफ्थ नंबर पे, ये भी यहाँ लिखा हुआ है। अब हमें चेक करना है ई के बाद क्या है अल्फ़ाबेट्स, ठीक है। तो ई के बाद हम जनरल में चेक करते हैं, तो जनरल में ई के बाद है आर, जनरल में ई के बाद है आर, ठीक है, ये चीज़ चेक कर लिया आपने। अब यहाँ पे हम देखें जेनेसिस में ई के बाद है एस, ई के बाद है एस। तो अब ध्यान से देखिए आर पहले आता है या फिर एस, जैसे कि आप लोगों को पता है कि आर पहले ही आता है, तो बस सेकंड नंबर पे ये हो गया, थर्ड नंबर पे ये हो गया, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 24 का हमारा इसमें करेक्ट ऑप्शंस क्या हो गया, 24 का सी, ठीक है। आइए क्वेश्चन नंबर 25, If Spain is written as 68512, France is written as 795243, how will Africa be coded as. अब देखिए इस टाइप के क्वेश्चन को आपको कवर कैसे करना है। पहले ध्यान से देखिए, जब आपको दो कोड दिए, स्पेन का भी कोड दिया और फ्रांस का भी कोड दिया, तो पहले चेक कीजिए स्पेन और फ्रांस में अल्फ़ाबेट कौन कौन से सेम है। तो हम ध्यान से देखें तो स्पेन में ए है, ए का कोड क्या है अगर हम ध्यान से देखें तो 5। क्या फ्रांस में भी जो ए का कोड है 5 ही है? बिल्कुल। यानी ये क्वेश्चंस इस तरीके से अब हमें कैसे करना है, तो यानी ये जो अल्फ़ाबेट के कोड दिए गए हैं यहाँ पे, तो हमें इसी के अकॉर्डिंग अरेंज करना है, इसमें हमें कोई पैटर्न सोचना नहीं है। एक आध और हम चेक कर लेते हैं। स्पेन में एन दिया हुआ है, एन का कोड है यहाँ 2। अब क्या एन का कोड, ये देखिए फोर्थ नंबर पे एन है तो फोर्थ नंबर पे यहाँ 2 है। तो हम इस टाइप के क्वेश्चन को अब आसानी से कर सकते हैं। यानी अब हम एक एक करके चेक करते हैं। तो अफ्रीका का कोड क्या होगा, अब हमें चेक करना है ए का कोड क्या है। ए का कोड आप लोगों को पता है 5 है, तो 5 तो यहाँ भी है, यहाँ भी है और यहाँ भी है। तो ए का कोड क्या है 5, हमने 5 लिख लिया, ठीक है। ए का कोड क्या है सबसे पहले हमने लिख लिया 5। नेक्स्ट एफ, एफ फ्रांस में एफ का कोड क्या है 7, तो 5 के बाद 7, 7 अभी यहाँ पे हमारे पास ए में भी है और डी में भी है। अब हम चेक करते हैं आर का कोड, आर कहाँ है सेकंड नंबर पे, तो सेकंड नंबर पे क्या है 9, तो 5 7 9। तो यहाँ पे देखिए 25 का करेक्ट ऑप्शन क्या आ गया हमारा ए। आगे हम आर का भी कोड देख सकते हैं, आपको पता चल गया आर का। फिर हम आई का कोड देख सकते हैं, आई का कोड क्या है 1। फिर उसके बाद सी, सी का कोड क्या है आप देखिए, सी का कोड है 4। और उसके बाद हमारा बचता है ए, ए का कोड जैसे कि आप लोग पता है 5। तो 25 का करेक्ट ऑप्शन क्या हो गया हमारा इसमें ए, ठीक है। आइए अब आप अपना होमवर्क का क्वेश्चन जो है नोट कर लें, ये आपका होमवर्क का क्वेश्चन है। फिर हम अब पार्ट 4 के होमवर्क का क्वेश्चंस देखने वाले हैं, जो मैंने आप लोगों को करने के लिए क्वेश्चंस दिया था और लगभग सभी बच्चों ने उसका आंसर सही दिया था, ठीक है। तो आइए अब हम होमवर्क के क्वेश्चंस आपका पार्ट 4 का देखते हैं ध्यान से। देखिए, in a certain code language P O N D is written as R S T, how will here be written in that code. तो सबसे पहले हमें समझना पड़ेगा कि जो P O N D R S T L लिखा है, देखिए तो किस तरीके से इसको अरेंज किया है। तो जैसे कि आप लोगों ने इस टाइप के क्वेश्चंस को करा होगा तो आपको अंदाज़ा लगा होगा, यहाँ पे P को रिप्लेस करके लिखा गया है R, यानी पी क्यू आर, यानी 2 प्लस हुआ है। अब O में देखें तो हम O से गए हैं हम S पे, तो O से आप जब आप S पे जाएंगे तो आपने कितना प्लस किया 4। आप कैसे 4 प्लस किया पी क्यू आर एस, यहाँ पे कितना प्लस हुआ 4। तो आपने ऐसे ही ये किया होगा, प्लस 6 हुआ होगा एन से टी, और ऐसे ही आपने डी से एल, तो प्लस कितना हुआ है 8। आपने इसी पैटर्न से किया होगा, यानी पैटर्न क्या चला है प्लस 2 plus four plus six plus eight, ठीक है। पी से आर प्लस टू, ओ से एस प्लस फोर, एन से टी प्लस सिक्स और डी से एल प्लस एट, ठीक है। तो अब ऐसे ही आपको हियर को लिखना है, यानी एच से क्या करना है आपको प्लस टू करना है, एच को क्या करना है आपको प्लस टू, तो एच आई जे। तो यहाँ पे ऑप्शंस आ गया आपका, देखिए यहीं से ही ऑप्शंस आ गया आंसर अगर हम बात करें। फिर उसके बाद ई में आपको कितना प्लस करना है प्लस फोर, तो क्या आएगा आई। ए में आपको कितना प्लस करना है सिक्स जी, और आर में आपको कितना प्लस करना है एट, तो जेड। तो होमवर्क के पार्ट फोर का करेक्ट ऑप्शंस क्या हो जाएगा आपका इसमें बी, ठीक है। मिलते हैं आप जो है पार्ट सिक्स में। तो आप ये क्वेश्चंस होमवर्क का क्वेश्चंस कर लीजिएगा और ये प्रैक्टिस अच्छे से कीजिएगा। आज के टॉपिक्स में काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, डिक्शनरी वाले और अरेंज वाले, लॉजिकल ऑर्डर के काफ़ी क्वेश्चंस आ जाते हैं, कभी-कभी तीन क्वेश्चंस भी आ जाते हैं। इस पे अलग से भी वीडियो जल्द से जल्द आ जाएगी, ठीक है। Thank you.